अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। एक्सरसाइज 2.4 को करने से पहले आपको जो है, अ, समझना होगा कि लॉज ऑफ Exponents और इंडिसेस क्या हैं। उसके अंदर ये लॉज ऑफ एक्सपोनेंट यूज करेंगे। तो लेट करते हैं कि एक हमारे पास है एक्सपोनेंट, ठीक है। एक्सपोनेंट क्या होता है कि कोई भी आपके पास नंबर है, नंबर की कोई सम पावर है, ठीक है, वो उसको एक्सपोनेंट बोला जाता है। इसको रीड करेंगे a to the a to the nth power. कितनी पावर है इसकी? Nth power, a to the nth power, ठीक है। इसको रीड करने का ये मेथड है। अब रिमेंबर that आपने ये पहले जो है सेवन क्लास में या एट क्लास में इसको जो है नोटेशन को नेमिंग पढ़े थे कि इस नोटेशन में ये जो ये ऊपर लिखा होता है इसको बोला जाता है पावर। क्या बोला जाता है? पावर भी बोला जाता है या इसको एक्सपोनेंट भी बोला जाता है, ठीक है। ये जो जिस नंबर की पावर आप ले रहे हैं, मतलब ये वाला जो नंबर है, ये वाला नंबर आपके पास होता है बेस, ये चीज होती है बेस, ठीक है। तो ये कोई भी a is a base, sorry a, a is a base, a is a base and n is power. N क्या है? एन हमारे पास पावर है इसकी, ठीक है। तो इसके लिए हमें, हम लेट कर लेते हैं टू नंबर, लॉज को समझने के लिए हम टू नंबर्स लेट कर लेते हैं। तो मैं लेट कर लेता हूं कि if a comma b belongs to real numbers, a और बी मैंने किस में से लिए? रियल नंबर में से लिए, ठीक है। और एंड, ये एंड का साइन होता है, and m n, and m n are positive integers, are positive integers. Positive integers कौन कौन से हैं? आपके पास ये इंटीजर्स लाइन होती है, ठीक है, ये जीरो, ये वन, ये टू, ये थ्री, मतलब ये पॉजिटिव नंबर्स हैं, one two three four five, zero one two three four, ठीक है। पॉजिटिव का मतलब है जीरो भी इंक्लूड है इसके अंदर, zero one two three four five, ये क्या है? एम है, ठीक है। ए बी रियल नंबर्स हैं और एम एन पॉजिटिव इंटीजर्स हैं। तो फर्स्ट लॉ आपके पास ये है, फर्स्ट वन जो है, फर्स्ट वन ये है कि अगर आपके पास दो Exponents हैं, ठीक है, एक्सपोनेंट नोटेशन में नंबर्स लिखे हुए हैं, ए की पावर है एम मल्टीप्लाई, डॉट का मतलब होता है मल्टीप्लाई, और ए की पावर है एन। इसमें जरा देखिएगा बेसिस सेम है, ए भी इसका सेम है और ए भी इसका सेम है, और दोनों आपस में मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तो एक्सपोनेंशियल लॉ के मुताबिक अगर बेसिस सेम हो, ए भी इधर भी है, ए है, इधर भी ए है, तो पावर्स को हम ऐड कर लेंगे।
ठीक है, क्या कर लेंगे, अगर ए और ए सेम हो, बेसिस सेम हो, तो पावर्स को आप ऐड कर लेंगे। उसके बाद जो सेकंड है, सेकंड ये है कि अगर ए की पावर है m, m is a positive integer, a की पावर है m और होल के ऊपर पावर है ब्रैकेट में n, bracket लगा के n, तो सिंपल क्या करेंगे, आप पावर्स को आपस में मल्टीप्लाई कर लेंगे। क्या लिख लेंगे, m multiply by n, m multiply by, मतलब ब्रैकेट के अगर बाहर पावर है तो कॉमन सेंस बनती है, ये इसके साथ आके मल्टीप्लाई हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद जो थर्ड वाला है, थर्ड लॉ जो है हमारा, थर्ड लॉ में ये है कि ए मल्टीप्लाई बाय बी, जब दरमियान में कोई साइन ना हो तो मल्टीप्लाई का साइन है, A multiply by B whole power है कुछ कोई एन पॉजिटिव इंटीजर, तो क्या करना है कि अगर जो दो नंबर्स मल्टीप्लाई हो रहे हैं उनकी कॉमन पावर है एन, तो आपने क्या करना है, पावर्स इनको डिस्ट्रीब्यूट कर देनी है। हम इसको राइट कर सकते हैं ए की power n multiply by B की पावर एन, पावर्स डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। उसके बाद इसका फोर, जो फोर वाला लॉ है, फोर वाला लॉ क्या है कि A over B, A over B की होल की पावर है एन, तो दो नंबर डिवाइड हो रहे हैं, उनकी कॉमन पावर है, तो डिवाइड में भी पावर डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। ए की पावर एन डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे, बी की पावर एन डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। और इसमें एक कंडीशन ये है कि बी जो है does not equal to zero, B zero नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं जीरो होना चाहिए? अगर बी जीरो आ गया तो डिनोमिनेटर में जीरो आ जाएगा और कोई भी नंबर, अ, जीरो से डिवाइड नहीं होता। ठीक है, उसके बाद, अ, इसका जो है फाइव वाला लॉ है, फाइव वाला लॉ ये है कि ए की पावर एम डिवाइडेड बाय ए की पावर एन, ए की पावर एम, अ, डिवाइडेड बाय ए की power N is equal to, तो आप इसको क्या करेंगे, बेसिस सेम होनी चाहिए, ये भी ए की, ए की पावर एम ही है और ये भी ए की पावर ही एन है, बेसिस सेम है, तो क्या करेंगे, जो नीचे वाली पावर होगी इसका ऊपर जाके साइन चेंज कर देंगे। अगर इधर पॉजिटिव है नेगेटिव, अगर नेगेटिव होगा तो ऊपर जाके पॉजिटिव कर देंगे और ये बेस एक ही रहने देंगे। ठीक है, और इसमें भी जो ए है वो जीरो नहीं होना चाहिए, ए जीरो आ जाएगा तो ये वाला डिनोमिनेटर में जीरो आ जाएगा, तो जो कि पॉसिबल नहीं है। उसके बाद है इस, इसका जो है सिक्स वाला, सिक्स वाला लॉ जो है, सिक्स वाला लॉ में क्या है कि any number power zero is equal to one, किसी भी नंबर की power zero is equal to one होता है। शर्त यह है कि ए जो है वो जीरो नहीं होना चाहिए, जीरो की power zero is not equal to one, ये आप वन कह नहीं सकते, लिहाजा ये जीरो नहीं होना चाहिए। जीरो के अलावा कोई भी नंबर हो तो उसकी पावर जीरो ली जाए तो आंसर क्या आ जाता है, वन आ जाएगा। ठीक है, जीरो नहीं होना चाहिए, ये क्रॉस, ये रॉन्ग है आपका। ठीक है, कि ज़ीरो के अलावा कोई और नंबर आपने चूज करना है, ज़ीरो की power zero is not equal to one. Zero के अलावा कोई भी नंबर हो उसकी पावर ज़ीरो ले आंसर वन। फॉर एग्जाम्पल टू की पावर ज़ीरो ले आंसर कितना आ जाएगा वन, थ्री की पावर ज़ीरो ले आंसर आ जाएगा वन, फोर की पावर ज़ीरो ले आंसर आ जाएगा वन। इस तरह से जिस नंबर की जो मर्जी नंबर हो उसकी पावर ज़ीरो ले आंसर क्या आ जाता है वन आ जाएगा। उसके बाद इसका सेवन वाला लॉ है एक्सपोनेंट का कि ए की पावर माइनस एन, तो अगर एक नंबर है उसकी पावर नेगेटिव है तो उस नंबर को अगर आप फ्रैक्शन चेंज कर देते हैं, अगर ऊपर लिखा हुआ है तो नीचे लिख देते हैं, तो उसका सॉरी उसकी जो पावर होगी पावर का आप साइन चेंज कर देंगे। लेट्स फाइव की पावर माइनस वन, तो इसको आप ऐसे लिखते हैं फाइव की पावर प्लस वन। इस तरह से नहीं भी, अगर फॉर एग्जांपल आपके पास ऐसे लिखा है फाइव की पावर फाइव की पावर थ्री लिखी हुई है, तो जब डिनोमिनेटर में लेके आएंगे तो पावर के क्या कर देंगे, साइन चेंज कर देंगे। ठीक है, सिंपल क्या है कि अगर आपके पास कोई नंबर है, कोई भी नंबर है, तो नंबर की पावर जो भी है उसका अगर आप फ्रैक्शन चेंज करते हो, नंबर की फ्रैक्शन चेंज करते हो, अगर वो नॉमिनेटर में है तो डिनोमिनेटर में कन्वर्ट करते हो तो उसकी पावर का साइन चेंज कर देंगे। किसका? पावर का साइन चेंज करना है, वो जो है नंबर नहीं चेंज करना। ठीक है, तो इसी तरह से ए जो है वो does not equal to zero. क्यों नहीं होना चाहिए जीरो? क्योंकि डिनोमिनेटर में अगर जीरो आ जाए तो डिनोमिनेटर से कोई भी नंबर जीरो से डिवाइड नहीं हो सकता, इसलिए ए जो है वो जीरो स्ट्रिक्टली जीरो नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो एक्सरसाइज 2.4 को करने के लिए ये आपको ये जो लॉज हैं, सेवन लॉज हैं, ये आपके माइंड में होने चाहिए और एक्सरसाइज करना कोई भी प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।